हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट जीके QUESTIONS के बारे में जो कि रिलेटेड है STATIC GK, GENERAL SCIENCE और UP GK से। और जो हमारे आगामी एग्जाम है CHSL exam, MTS exam, CBT two exam और उसके अलावा जो UP LEKHPAL का एग्जाम होने वाला है, इन सभी एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और डेली बेसिस पर 12 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और साथ ही साथ जो अदर ऑप्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी डिस्कस करते हैं। और ये आठवीं क्लास है और बाकी की जो पिछली क्लासेज हैं वो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से उनको भी देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन बायोलॉजी से रिलेटेड। और क्वेश्चन है, प्लाज्मा में निम्न में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो जिससे देखिए हमारे ब्लड में रेड ब्लड सेल्स पाई जाती हैं, आरबीसी पाई जाती हैं, डब्ल्यूबीसी पाई जाती हैं और उसी के साथ साथ प्लाज्मा भी पाया जाता है ह्यूमन ब्लड में। और आपको बताना है कि प्लाज्मा में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए बात करें अगर हम इंसुलिन प्रोटीन की, बेसिकली ये इंसुलिन हार्मोन्स है जो कि रिलेटेड टू डायबिटीज़ यहाँ पर इंसुलिन हार्मोन है। उसके अलावा यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा आपका एल्ब्यूमिन प्रोटीन। तो एल्ब्यूमिन प्रोटीन यहाँ पर पाया जाता है प्लाज्मा के अंदर। और प्लाज्मा का वर्क क्या होता है? तो प्लाज्मा का मेन वर्क होता है प्लाज्मा कैरीज वाटर, साल्ट्स और एंजाइम, यानी जो जल है, साल्ट है और एंजाइम का जो परिवहन है वो प्लाज्मा के द्वारा किया जाता है। और साथ ही साथ ब्लड क्लॉटिंग के लिए, यानी जो रक्त का थक्का जमता है उसमें भी जो हेल्प करता है वो प्लाज्मा की मदद से ही फाइब्रोजन जो प्रोटीन है उसकी सहायता से यहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग होती है। और आपको यहाँ पर याद रखना है जो प्रोटीन प्लाज्मा में पाया जाता है वो है एल्ब्यूमिन प्रोटीन। अगला क्वेश्चन है, जैन परंपरा के अनुसार महावीर से पहले कितने शिक्षक या तीर्थंकर हुए हैं? तो अगर हम बात करें जैन धर्म की, तो जैन धर्म में जो शिक्षक होते हैं, जो गुरु होते हैं, उन्हें तीर्थंकर कहा जाता है। और कई सारे गुरु अलग-अलग समय पर रहे, तो उन्हीं का नंबर आपको बताना है। और यहाँ पर महावीर से पहले आपको बताना है कितने तीर्थंकर हो चुके हैं। तो अगर हम बात करें जैन धर्म में, तो जैन धर्म में कुल 24, यानी पूरे की अगर सभी तीर्थंकर की हम बात करें तो टोटल यहाँ पर 24 तीर्थंकर हुए हैं महावीर को शामिल करके भी। और यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि महावीर से पहले, तो महावीर को जब हम हटा देंगे तो यहाँ पर हमारे बचेंगे 23। तो 23 तीर्थंकर महावीर से पहले जैन धर्म में हो चुके हैं। और बात करें अगर हम फर्स्ट और लास्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो लास्ट तो महावीर हो ही गए। उसके अलावा जो फर्स्ट थे वो यहाँ पर थे ऋषभदेव, यानी जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे, तो वो थे आपके ऋषभदेव। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से जीवों का कौन सा समूह समुद्री है और एक कांटेदार त्वचा द्वारा अभिलक्षित होता है? यानी कौन सा जीवों का ऐसा समूह है यहाँ पर बेसिकली ग्रुप्स दिए हुए हैं और जैसा कि कई सारे ग्रुप्स में बांटा गया जीवों को, तो आपको बताना है कौन से जीव समुद्र में रहते हैं और साथ ही साथ इनकी त्वचा पर जो कांटेदार त्वचा है वो पाई जाती है इनके शरीर में, और ये कौन से जीव हैं, एनेलिडा के जीव, आर्थ्रोपोडा के जीव या इकाइनोडर्मेटा या मोलस्का। तो अगर हम बात करें यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा इकाइनोडर्मेटा। तो इकाइनोडर्मेटा समूह के अंतर्गत जो भी जीव आते हैं वो सभी समुद्री जीव हैं और इनकी त्वचा पर यानी कांटे पाए जाते हैं, कांटेदार त्वचा पाई जाती है। आप देख भी सकते हैं फाइलम एकाइनोडर्मेटा आपके सामने है, ये आप देख सकते हैं कांटेदार त्वचा इनके शरीर में पाई जाती है और ये सभी जीव समुद्री जीव हैं, यानी समुद्र में पाए जाने वाले जीव हैं। तो आपको याद रखना इनके बारे में। अगला क्वेश्चन है जियोग्राफी से रिलेटेड, यारलुंग सांगपो नदी जिसका उद्गम स्थल तिब्बत में है, भारत में इसे किस नाम से जानी जाती है? यानी यारलुंग सांगपो रिवर तिब्बत से इसका उद्गम होता है, फिर ये भारत में आती है और भारत में इसको किस नाम से जाना जाता है। तो अगर आपने नदियों के बारे में थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो आप यहाँ पर ऑप्शन देखते ही सही आंसर टिक कर देंगे, क्योंकि जो अलकनंदा रिवर है, मंदाकिनी रिवर है, गंगा रिवर है, ये सभी भारत से ही उद्गमित होती हैं, ये भारत से ही आ, निकलने वाली नदियाँ हैं। और यहाँ पर आपको ऊपर प्रश्न में कहा गया है इसका उद्गम स्थल तिब्बत में है, तो सही आंसर होगा यहाँ पर ब्रह्मपुत्र रिवर, क्योंकि ब्रह्मपुत्र रिवर ही तिब्बत में उद्गमित होती है और उसके बाद भारत में प्रवेश करती है। अब ब्रह्मपुत्र नदी से रिलेटेड कई सारे तथ्य, कई सारे क्वेश्चंस यहाँ पर बन सकते हैं कि तिब्बत में इसे किस नाम से जाना जाता है, तो क्वेश्चन में ही आपको दिया हुआ है यारलुंग सांगपो रिवर के नाम से इसे तिब्बत में जाना जाता है। उसके अलावा बात करें अगर हम कि ये कहाँ से निकलती है, तो तिब्बत से निकलती है मानसरोवर से, तो मानसरोवर से ये रिवर निकलती है। उसके बाद ये भारत में इंटर करती है कहाँ से, तो इसका प्रवेश द्वार कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश को, और अरुणाचल प्रदेश से ये भारत में इंटर करती है और अरुणाचल प्रदेश में इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र रिवर को किस नाम से जाना जाता है, तो दिहांग रिवर के नाम से जाना जाता है। और फिर ये जब पहुंचती है असम में तब इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है और असम से ही इसका एग्जिट हो जाता है, यानी अरुणाचल प्रदेश और फिर असम में यानी उत्तर पूर्व में बहती हुई फिर ये चली जाती है कहाँ, ये असम से एग्जिट होकर चली जाती है बांग्लादेश में, और बांग्लादेश में फिर इसका नाम बदल जाता है और बांग्लादेश में इसे जमुना नदी के रूप में जाना जाता है। तो ध्यान रखना है आपको, ये है जमुना और भारत में जो रिवर है गंगा की सहायक उसे कहते हैं हम यमुना। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तीन चार नाम है इसके टोटल। अगर हम बात करें ब्रह्मपुत्र रिवर के चार नाम हैं, तिब्बत में यारलुंग सांगपो, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग और उसके बाद भारत में ब्रह्मपुत्र यानी असम में इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है और बांग्लादेश में इसे जमुना रिवर के रूप में जाना जा सकता है, तो जाना जाता है। तो चार नाम ब्रह्मपुत्र के आपको याद रखने।
अगला क्वेश्चन है, अब्दुल रशीद ने निम्न में से किस क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी की हत्या कर दी थी? लाला लाजपत राय, बी आर अंबेडकर, सुभाष चंद्र बोस और स्वामी श्रद्धानंद। तो यहाँ पर भी ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे और सही आंसर है स्वामी श्रद्धानंद। तो स्वामी श्रद्धानंद की हत्या कर दी थी अब्दुल रशीद ने और जो स्वामी श्रद्धानंद हैं ये एक क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी थे। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार। तो 2011 के अनुसार यानी जनगणना से हम कई सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी कर चुके हैं और फिर आज से देखिए आज की क्लास में हम आपको फिर से तीन से चार क्वेश्चन बताने वाले हैं भारत की जनगणना 2011 के अनुसार, जिसे आपको डेली बेसिस पर जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर प्रिपेयर होते रहें। तो निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? आपको बताना है जो भी यूनियन टेरिटरी दिए हुए हैं इनमें किस यूनियन टेरिटरीज में जो जनसंख्या घनत्व है सबसे कम है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। तो बेसिकली दो द्वीप समूह यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, एक है लक्षद्वीप, एक है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। तो यहाँ पर जो जनसंख्या घनत्व है वो सबसे कम पाया जाता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और साक्षरता सबसे अधिक किस यूटी की है, तो तब हमारा आंसर सही होगा लक्षद्वीप जब बात की जाए साक्षरता की। अब यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन जनसंख्या घनत्व से कि ये तो हो गया हमारा सबसे कम जनसंख्या घनत्व। और बात करें अगर हम सबसे अधिक सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व तो किस यूनियन टेरिटरीज का है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश का है, तो यहाँ पर सही आंसर होगा दिल्ली। तो दिल्ली का जनसंख्या घनत्व तो सबसे अधिक है जब बात की जाए केंद्र शासित प्रदेश में, आपको ध्यान रखना है। और जब बात आ जाए राज्य की तो सबसे अधिक जो जनसंख्या घनत्व है वो है बिहार का। और सबसे कम यानी अगर हम बात करें जनसंख्या घनत्व, जो सबसे कम जनसंख्या घनत्व है वो हमारा राज्य है अरुणाचल प्रदेश। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं कि सबसे कम जनसंख्या घनत्व तो अंडमान निकोबार, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व यूनियन टेरिटरीज में केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली, और राज्य की श्रेणी में सबसे अधिक बिहार और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं इससे रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी का स्रोत केदारनाथ मंदिर के ऊपर सुमेरु हिमनद में है, यानी कौन सी नदी केदारनाथ मंदिर के पास से निकलती है। तो पिछली क्लास में भी हमने पढ़ा था, जब हमने आपको पंचप्रयाग पढ़ाए थे तो वहाँ पर हमने आपको बताया था केदारनाथ मंदिर के पास से जो कि ज्योतिर्लिंग है भगवान शिव का, वहाँ से रिवर निकलती है मंदाकिनी। और जो ट्रेजिडी हुई थी उत्तराखंड में, उसमें मंदाकिनी नदी में ही बाढ़ आने की वजह से जो केदारनाथ त्रासदी के रूप में जानी जाती है, तो वो रिवर है मंदाकिनी जो कि केदारनाथ मंदिर के पास से निकलती है और फिर ये आगे आकर अलकनंदा रिवर में मिल जाती है और यहीं पर वो बन जाता है हमारा कौन सा प्रयाग, रुद्रप्रयाग। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा मंदाकिनी रिवर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु में सबसे अधिक विद्युत एवं तापीय चालकता होती है। तो बात करें सबसे ज़्यादा तापीय चालकता या विद्युत चालकता, वो होती है चांदी की यानी कि सिल्वर की, और इसीलिए सबसे अधिक जो बेस्ट वायर माने जाते हैं वो चांदी के माने जाते हैं, बट चांदी इतनी महंगी होने की वजह से उसके वायर नहीं लगाए जा सकते, इसीलिए इसका जो सब्सटीट्यूट है वो निकाला गया और कॉपर के वायर यहाँ पर बनाए जाते हैं, मोस्टली उनका यूज किया जाता है घरों में। गोबे हब्बा निम्न में से किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ये देखिए एक फेस्टिवल है, न्यू टाइप का फेस्टिवल आपको देखने को मिल रहा है और बहुत सारे जो फेस्टिवल्स हैं, पर्व उत्सव हैं, वो हम आपको समय समय पर बताते रहते हैं। तो जो गोबे हब्बा त्यौहार है, फेस्टिवल से ये मनाया जाता है आपका कर्नाटक राज्य में, कर्नाटक राज्य का ये एक महत्वपूर्ण त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में केंद्रीय और राज्य कानूनों की सूची शामिल है जिसे न्यायालयों में चुनौती नहीं दी जा सकती? तो आपको बताना है किस अनुसूची के अंदर केंद्रीय और राज्य कानूनों की सूची शामिल है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा नवीं। तो नवीं अनुसूची के अंतर्गत जो केंद्रीय और राज्य कानून है उनसे रिलेटेड सूची का वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अब हमारे UP GK के क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट होते हैं और ये जो हमारा क्वेश्चन है UP LEKHPAL 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिले कौन से हैं? यानी यूपी के आपके जिले पूछे गए हैं, कौन से जिले चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध हैं? सोनभद्र, इलाहाबाद, जौनपुर, रामनगर, मुरादाबाद, लखनऊ या आगरा, कानपुर। तो सही आंसर होगा आगरा और कानपुर। तो आगरा और कानपुर बेसिकली चमड़े के लिए फेमस हैं। जो चमड़ा उद्योग है वो आपको आगरा और कानपुर में मोस्टली देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? तो आपको बताना है इन चारों में कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। तो जो इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय है वो उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, UP LEKHPAL के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ये हमारे आज के 12 क्वेश्चन थे और इसकी PDF ऑलरेडी TELEGRAM CHANNEL पर अवेलेबल है, वहाँ से आप उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं और इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें, इस सीरीज को फॉलो करते रहें और निश्चित तौर पर आपके जो नॉलेज में काफ़ी बढ़ोतरी होगी। इस सीरीज के बाद आप देखेंगे हम डेली बेसिस पर 12 क्वेश्चन तो डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ जो उससे रिलेटेड अदर क्वेश्चन भी बन सकते हैं वो भी क्वेश्चन हम आपको बताते हैं। तो मोस्टली डेली बेसिस पर 10 मिनट में ही आपके कई सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। तो आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।